एक गांव में एक साहूकार रहता था। वह एक धोखेबाज साहूकार था। जरूरतमंद लोगों को साहूकार उधार में पैसे दिया करता था और उनसे दस गुना ज्यादा ब्याज वसूलता था। इस तरह गांव में साहूकार बहुत अमीर हो गया था और उसे अपने पैसों पर बहुत ज्यादा घमंड हो गया था। एक दिन उसी गांव में एक साधु बाबा आते हैं और वो भिक्षा मांगते हुए उसी साहूकार के घर जाते हैं और भिक्षा मांगने लगते हैं। तभी वो साहूकार बाहर आता है और साधु बाबा से कहता है,
ए साधु, सुबह सुबह मेरा ही घर मिला था तुझे भिक्षा मांगने के लिए। मेरे पास तुझे देने के लिए कुछ भी नहीं है। अब सुबह सुबह मूड खराब मत करो, मेरे घर से निकल जाओ, समझे? चलो भागो यहाँ से।
साहूकार की बात सुनने के बाद साधु बाबा साहूकार को कुछ नहीं कहते हैं और वहां से चले जाते हैं। गांव में घूमने के बाद साधु बाबा को साहूकार के बारे में पता चलता है कि कैसे वो जरूरतमंद लोगों को उधार में पैसे देता है और जरूरत से ज्यादा ब्याज लेता है, जिस वजह से उसके पास पैसों की कोई कमी नहीं है और वो बहुत ज्यादा अमीर है। साधु बाबा को जब साहूकार के बारे में ये सब कुछ पता चलता है तो वो सोचते हैं कि उस साहूकार को वो सबक सिखा कर रहेंगे। और फिर इस तरह साधु बाबा अपने आश्रम चले जाते हैं और अपने एक चेले को ये सारी बात बताते हैं और उसे साहूकार को कैसे सबक सिखाना है ये भी बता देते हैं।
आप परेशान मत होइए बाबा, मैं उस साहूकार को ऐसा सबक सिखाऊंगा जो वो कभी नहीं भूल पाएगा और उसे अपनी गलती का एहसास भी हो जाएगा।
इतना बोलकर मोहन वहां से चला जाता है और सीधे साहूकार के घर आता है और साहूकार से कहता है,
मेरा नाम मोहन है और मैं इसी गांव के पास के इलाके में रहता हूँ। दरअसल मेरे घर में एक बहुत बड़ा आयोजन होने जा रहा है और मेरे घर में बहुत सारे लोग आने वाले हैं, जिसके लिए मुझे बहुत सारा खाना बनवाना है और उसके लिए मुझे कुछ बर्तन चाहिए। मुझे किराए पर दो बड़े बर्तन चाहिए और मैं इसके पैसे आपको दे दूंगा, लेकिन एक दिन के लिए मुझे दो बड़े बर्तन चाहिए। क्या आप मुझे दो बड़े बर्तन दे सकते हैं?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, आप मेरे यहाँ से किराए पे बर्तन ले जा सकते हैं, लेकिन आपको किराए पे बर्तन ले जाने के लिए मुझे किराए के रूप में तीन सिक्के देने होंगे।
मोहन साहूकार की बातें मान लेता है और पहले ही उसे तीन सिक्के दे देता है और वो दो बड़े बर्तन लेकर वहाँ से चला जाता है। अगले दिन मोहन साहूकार के दिए हुए बर्तन को लेकर एक बर्तन की दुकान में जाता है और और साहूकार ने जैसे दो बर्तन दिए थे वैसे ही दो छोटे बर्तन मोहन खरीद लेता है और उन चारों बर्तन को लेकर साहूकार के घर चला जाता है और साहूकार से कहता है,
साहूकार जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने सही समय पर मुझे किराए के बर्तन दे दिए, इस वजह से मेरा आयोजन अच्छी तरह से बीत गया। अब ये लीजिए, ये आपके चार बर्तन। ये आप क्या कह रहे हैं मोहन जी, मैंने तो आपको दो बर्तन दिए थे, फिर आप मेरे चार बर्तन कैसे बोल रहे हैं? साहूकार जी, आपके दोनों बड़े बर्तन गर्भवती थी, आज सुबह ही उन्होंने इन दोनों छोटे-छोटे बर्तनों को जन्म दिया है, तो ये आपके ही बर्तन हुए ना।
लालची और धोखेबाज साहूकार ये सुनकर बहुत खुश हो जाता है और वो मोहन को कुछ नहीं कहता है और खुशी-खुशी वो चार बर्तन रख लेता है। इस तरह कुछ दिन बीत जाते हैं। कुछ दिनों बाद एक दिन मोहन एक बार फिर साहूकार के घर आता है और साहूकार से कहता है,
साहूकार जी, कल मेरे यहाँ कुछ पुजारी भोजन करने के लिए आ रहे हैं और मुझे भोजन बनाने के लिए कुछ बड़े बर्तनों की आवश्यकता है। क्या मैं दो दिनों के लिए किराए पर आपके बड़े बर्तन ले जा सकता हूँ?
लालची साहूकार एक बार फिर मोहन की बातों में आ जाता है और लालच में बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और खुशी से मोहन से कहता है,
मोहन जी, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपके पुजारी के भोजन में किसी चीज की कमी नहीं होगी और इसके लिए मैं आपको एक दो बर्तन नहीं बल्कि पूरी एक गाड़ी बर्तन दूंगा और आपकी मदद करूंगा। आप मेरी पूरी एक गाड़ी बर्तन यहाँ से लेकर जाइए और दो दिनों बाद मुझे वापस कर दीजिएगा।
इतना कहकर साहूकार ढेर सारे बर्तनों का इंतजाम कर देता है और मोहन से कहता है,
मोहन जी, ये सारे बर्तन आपके हैं दो दिनों के लिए, लेकिन हाँ, एक बात का ख्याल रखिएगा, मेरे ये सारे बर्तन गर्भवती हैं, तो इनका ख्याल रखिएगा, इन्हें कुछ होना नहीं चाहिए।
हाँ साहूकार जी, मैं आपके बर्तनों को अच्छी तरह से ले जाऊंगा और उनकी अच्छी देखभाल भी करूंगा।
इतना बोलकर मोहन साहूकार के बर्तनों को लेकर वहां से चला जाता है। इस तरह कई दिन बीत जाते हैं, लेकिन मोहन वापस नहीं आता है। अब साहूकार को चिंता होने लगती है कि मोहन बर्तनों को लेकर वापस क्यों नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी साहूकार कुछ दिनों तक और इंतजार करता है, लेकिन फिर भी मोहन वापस नहीं आता है। अब साहूकार को गुस्सा आने लगता है।
इतने दिन बीत गए हैं और वो मोहन अभी तक मेरे बर्तनों को लेकर वापस नहीं आया है और ना मुझे कोई सूचना दे रहा है। मुझे खुद उसके घर जाना होगा और अपने बर्तनों को लेकर आना होगा। हाँ, मैं आज ही उसके घर जाऊंगा और अपने सारे बर्तन लेकर आऊंगा।
इतना बोलकर साहूकार मोहन के घर जाता है और मोहन से कहता है,
मोहन जी, आपने कहा था कि आप सिर्फ दो दिनों के लिए मेरे बर्तन को लेकर जा रहे हैं और फिर मुझे वापस कर देंगे, लेकिन काफी समय हो गया, आप ना वापस आए और ना मेरे बर्तनों को भेजवाए। मुझे अब मेरे बर्तन वापस चाहिए। लेकिन साहूकार जी, मैं आपके घर वापस कैसे आता और आपके बर्तनों को कैसे वापस करता? अब ये असंभव है। दरअसल बात ये है कि आपने कहा था कि आपके बर्तनें गर्भवती हैं और मैं उनका ख्याल रखूंगा। मैंने ऐसा ही किया, मैंने उनका बहुत देखभाल किया, लेकिन जब बच्चों का जन्म का समय आया तो वो गर्भवती बर्तनें नहीं रहे। ना मैं बर्तनों को बचा पाया, ना बर्तनों के होने वाले बच्चों को बचा पाया। तो मैं आपके बर्तनों को कैसे वापस करता? मुझे माफ कर दीजिए। ए मोहन, फालतू की बातें मत करो, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या? बर्तन मर कैसे सकते हैं? तुम मुझे बेवकूफ समझते हो। ये आप क्या कह रहे हैं साहूकार जी? क्या आपको पता नहीं था कि आपकी बर्तनें गर्भवती थी, जिनका स्वास्थ्य सही नहीं था, वो नहीं बच पाए, तो इसमें मैं क्या करूं? बस करो मोहन, तुम धोखेबाज हो, तुमने मुझे धोखा दिया है। बर्तन बच्चे कैसे दे सकते हैं और वो मर कैसे सकते हैं? तुमने मुझे बेवकूफ बनाया है, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तुम्हारे इस धोखे की सजा मैं तुम्हें दिला कर रहूंगा। मैं आज ही तुम्हें राजा के पास लेकर जाऊंगा और तुम्हारे धोखे की सारी बात बताऊंगा।
और फिर इस तरह मोहन और साहूकार के बीच की बहस बढ़ती जा रही थी। अब ये बात राजा के पास पहुंच गई थी। राजा दोनों पक्षों की बात को सुनते हैं, जहां साहूकार राजा को सारी बात बताता है और फिर मोहन भी राजा को सारी बात बताता है। दोनों पक्षों की बात सुनने के बाद राजा साहूकार से कहते हैं,
साहूकार, पहले तुम मुझे ये बताओ, अगर तुम्हारी नजरों में अभी मोहन धोखेबाज है तो ये धोखेबाजी तब कहाँ गई थी जब मोहन ने तुम्हें पहली बार बताया था कि तुम्हारे दिए हुए बर्तनों ने बच्चों को जन्म दिया है? तब तुम्हें ये नहीं लगा कि बर्तन कभी बच्चे जन्म नहीं देते हैं? तब तुम्हें नहीं लगा कि ये मोहन तुम्हें बेवकूफ बना रहा है? जब तुम्हें पहली बार में ही ये भरोसा हो गया कि तुम्हारे बर्तनों ने दो छोटे-छोटे बर्तनों को जन्म दिया है, तभी तुमने ये बात मान ली कि मनोज ने जो कुछ कहा वो सच है। तो दूसरी बार भी मोहन जो कुछ कह रहा है वो सच है। तुम्हारे बर्तन अब नहीं रहे और ये बात तुम्हें माननी ही होगी। तुम ये बात अच्छी तरह से जानते हो कि बर्तन कभी भी छोटे-छोटे बर्तनों को जन्म नहीं दे सकते हैं। इसके बावजूद तुमने ये मूर्खता दिखाई है, तो इसमें तुम्हारी गलती है, मोहन की कोई गलती नहीं है।
अब साहूकार सिर झुकाए चुपचाप खड़ा रहता है। साहूकार के पास कहने के लिए कुछ भी नहीं होता है। इस तरह मोहन ने साहूकार को सबक सिखा दिया था। लेकिन तभी मोहन राजा से कहता है,
महाराज, शायद आपको पता नहीं होगा, लेकिन साहूकार एक नंबर का धोखेबाज साहूकार है। इसकी गलतियां यहीं पर खत्म नहीं होती है। इससे पहले भी ये बहुत सारी गलतियां कर चुका है। ये गांव में गरीब लोगों को पैसे उधार में देता है और ब्याज दस गुना ज्यादा वसूल करता है। इस तरह ये साहूकार गरीबों को लूटकर अपने घर में खूब सारा धन इकट्ठा कर लिया है। इसके बावजूद अगर कोई साधु इस लालची साहूकार के घर में भिक्षा मांगने आ जाता है तो ये साहूकार उनका अपमान करके अपने घर से बाहर निकाल देता है। मेरा मकसद बस इसका घमंड तोड़ना था और इसे सही सबक सिखाना था। साहूकार, आज के बाद से अगर तुमने किसी भी गरीब को उधार में पैसे दिया और उससे दस गुना ज्यादा ब्याज वसूल किया या फिर किसी भी साधु का अपमान किया, तो तुम्हारे पास जो संपत्ति बची हुई है, जो धन तुम्हारे पास है, वो राजा के द्वारा वापस ले लिया जाएगा। मुझे माफ कर दीजिए, आज के बाद से मैं ये गलती नहीं करूंगा और मैं उस साधु बाबा से भी जाकर माफी मांगूंगा जिनका मैंने अपमान किया था, और साथ ही उन गरीबों के पैसों को वापस कर दूंगा जिनसे मैंने दस गुना ज्यादा ब्याज वसूल किया था।
और फिर इस तरह साहूकार को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो सबसे पहले साधु बाबा से माफी मांगता है और फिर जितने भी गरीब लोगों के पैसे को वो लेता है उन सब गरीबों के पैसों को साहूकार वापस कर देता है।